Hello everyone, welcome back to Shivi Studyship. हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री ऑफ मेडिवल इंडिया, जिसे लिखा है सतीश चंद्रा जी ने। आप चाहे तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको सभी जो मेरी वीडियोज़ है उसके जो नोटिफिकेशन है, साथ में प्लेलिस्ट और जो भी मैं पीडीएफ अवेलेबल कराती हूँ वो सभी आपको टाइम पर मिल जाएगा। इससे पहले मैं ऑलरेडी RS SHARMA की ancient Indian history cover कर चुकी हूँ और इसके बाद हम कवर करेंगे मॉडर्न INDIAN HISTORY को। ये जो बुक है बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर यूपीपीसीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। आप चाहे तो अपनी बेसिक नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए भी इस बुक को पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये आपको हिस्ट्री के बारे में बहुत ही बेसिक लेवल से बताती है। आपको ज़्यादा रट्टाफिकेशन करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए अपने इस बुक को स्टार्ट करते हैं। ऑलरेडी इसके हम तीन जो चैप्टर्स हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं और वो अपलोड भी हो चुके हैं। आज हम कवर करने वाले हैं चैप्टर फोर को, जिसमें आप देखेंगे कि जो मेडिवल इंडिया है उसका ट्रेड कैसा रहा। तो ये है chapter four, economic and social life, education and religious belief. Timeline आपके सामने है आठ सौ से लेके बारह सौ के बीच में। इसमें हम जो उस समय के जो लोग थे, ठीक है ना, उनका किस तरह से उनकी इकोनॉमी थी, सोशल लाइफ थी, एजुकेशन था, उनके किस तरह के रिलीजियस बिलीफ्स थे, वो हम सारे इसमें देखेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। Although we have not yet studied political development in North India from 1000 to 1200, the entire period from 800 to 1200 may be regarded as one for the purpose of studying economy, social life, religious belief. ठीक है, तो अब इस बेसिकली हम इस पीरियड में हम क्या पढ़ने वाले हैं वो सारे टॉपिक्स मैंने आपको बता दिए हैं। Economic and social life, ideas, belief, ये सब हम डिस्कस करेंगे। अब इसमें कहा क्या गया है कि जो इकोनॉमी है, ठीक है ना, इकोनॉमिक एंड जो सोशल लाइफ थी लोगों की, ideas and belief change much more slowly than the political life. कि पॉलिटिकल लाइफ तो बहुत जल्दी चेंज हो जाती थी, लेकिन लोगों की जो इकोनॉमिक, सोशल लाइफ, उनके आइडियाज़, उनके बिलीफ, ठीक है, उनके धर्म को लेकर वो नहीं बदलते थे। अब देखो होता क्या था, मान के चलिए कोई भी अभी कोई किंग है, वो अच्छा खासा अपना रूल कर रहा है, अब उसको आके कोई दूसरा जो किंग है वो आकर उसको हरा देता है। अब होता क्या है, जब वो नया जो किंग आएगा वो अपना एक नया पॉलिटिकल सिस्टम लेकर आएगा, वो जो उसको एडमिनिस्ट्रेट करना है, अब उसके सारे जो मायने हैं वो सब बदल जाएँगे। लेकिन वो यहाँ पर जो इकोनॉमी है, जो लोगों की सोशल लाइफ है, उनके आइडियाज़ है, बिलीफ है, वो उसमें इतनी जल्दी नहीं पड़ता है। उस चक्कर में जो भी कोई किंग आएगा सबसे पहले उसको ये देखना है कि मेरा सबके ऊपर रूल होना चाहिए अच्छे से, ठीक है, और उसका जो ट्रेजर है, उसका जो खजाना है वो भरा रहना चाहिए। तो वो इसलिए लोगों की जो सोशल लाइफ होता है उसमें ज़्यादा नहीं पड़ेगा। सोशल लाइफ लोगों की तब चेंज होती है जब कोई एक किंग ही बहुत लंबे टाइम तक, मतलब एक कोई एक ही डायनेस्टी, किंग की भी छोड़िए, जब कोई एक ही डायनेस्टी पूरा मतलब कोई भी एक वंश जब वो बहुत लंबे टाइम तक किसी एक जगह पर सेटल हो चुका था, तब वहाँ पर आपको ये सारे जो चेंजेस है वो दिखाई देंगे, आइडियाज़ के, बिलीफ के, उनके रिलीजियस को लेकर, उनके जो रिलीजन है उसको लेकर। क्योंकि अब वो पॉलिटिकली तो स्टेबल हो गए, उन्होंने अपना एडमिनिस्ट्रेशन जो सिस्टम है वो भी अच्छे से सेट कर लिया, तो अब वो इन सब चीज़ों में इंटरफेयर करेंगे। लेकिन जब भी कोई डायनेस्टी सिर्फ कुछ टाइम के लिए आती है तो वो उसमें अपने आप को पॉलिटिकली इस्टेब्लिश नहीं कर पाती है, उसी में उसको स्टेबल होने में टाइम लगता है। तो इसीलिए यहाँ पर यह कहा गया है कि लोगों की जो इकोनॉमिक और जो सोशल लाइफ थी, जो उनके आइडियाज़ और बिलीफ थे, उसमें बहुत धीरे धीरे स्लोली स्लोली चेंजेस आ रहा था अगर हम कंपेयर करते हैं पॉलिटिकल लाइफ से। तो पॉलिटिकल लाइफ मैंने आपको बता दिया कि क्यों ऐसा हो रहा था, क्यों बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो रही थी, क्योंकि कोई डायनेस्टी एक बहुत लंबे टाइम तक तो रुकती ही नहीं है, इसलिए। That is why many of the earlier features which existed before the 9th century continued during this period also. ठीक है, तो इसीलिए जो बहुत पहले चल रहे थे जिस तरह के अर्लियर फीचर्स थे वो नाइन्थ सेंचुरी तक आते आते भी वही कंटिन्यू रहते हैं अगर हम बात करें लोगों के आइडियाज़, बिलीफ, सोशल लाइफ की। At the some point there were a number of new factors which made the period different from the earlier one. लेकिन कुछ कुछ न्यू फैक्टर्स ऐसे थे जो इंट्रोड्यूस हो रहे थे अगर हम कंपेयर करते हैं पहले टाइम पीरियड से और बाद वाले टाइम पीरियड के। ठीक है, तो कुछ फैक्टर्स ऐसे दिखते हैं जो नए नए इंट्रोड्यूस हो रहे थे। Generally speaking, new element as well as the element of continuity are found in every historical period, but the extent and the direction of change varies. ठीक है, तो आपको कुछ भी नए एलिमेंट्स, ठीक है, और उनकी कंटिन्यूटी आपको हर हिस्टोरिकल पीरियड में देखने के लिए मिलेगी, लेकिन वो कितने लंबे टाइम तक चलते हैं, कितनी दूर तक फैलते हैं, उनकी क्या डायरेक्शन रही है, तो उस सब में आपको चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, आपको हर जगह अलग तरीके से मिलेगा। अब सबसे पहला यहाँ पर हमारा टॉपिक है Trade and Commerce। ठीक है, अगर इकोनॉमिक सिचुएशन की बात करें, स्पेशली Trade और कॉमर्स की इस पीरियड में, तो हम देखेंगे काफ़ी हिस्टोरियन के अपने अलग-अलग यहाँ पर डिबेट करते हैं वो इस मैटर पर। कुछ का मानना है कि ये जो पीरियड था ना, ये ऐसा पीरियड था कि जिसमें कोई भी Trade नहीं हुआ था और जो था उसका डिक्लाइन हो गया था। जो फॉरेन Trade था वो भी पूरी तरह से बंद हो गया था। Long distance trade, trade within the country, ठीक है ना, जो भारत के अंदर ही अपने Trade होता था एक लॉन्ग डिस्टेंस पे, वो भी नहीं हो रहा था। साथ में फॉरेन Trade भी नहीं हो रहा था। The decline of towns and the greater localism and the regionalism. तो वो कह रहा है धीरे धीरे, मतलब साफ उनका कहने का तरीका ये है कि Trade नहीं हो रहा था इस समय भारत का, ना बाहर कहीं हो रहा था, ना देश के अंदर हो रहा था, और उसी वजह से जो टाउन्स थे, ठीक है, जो लोकल, जो लोकलिज्म था, रीजनलिज्म था, वो पूरी तरह से अपने डिक्लाइन पर था। The virtual absence of the gold coins till the 10th century is considered to be a proof of this. अब वो ऐसा कह क्यों रहे हैं? क्योंकि उन्हें इस टाइम पर कोई भी जो गोल्ड कॉइन्स है, ठीक है, टेंथ सेंचुरी तक वो नहीं मिल रहा है। तो कह रहे हैं जब इसका मतलब कॉइन नहीं मिल रहे हैं तो उसका मतलब क्या है कि Trade नहीं हुआ है। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों का मानना ये है कि शायद ये इसलिए हुआ हो क्योंकि Trade तो भारत का अच्छा चल रहा था, क्योंकि इस टाइम पर हमें बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स बने हुए मिले हैं जो गोल्ड के बने हुए हैं, और जब Trade नहीं हो रहा था तो यहाँ के लोग इतने प्रॉस्पेरस, इतने रिच कैसे हो रहे थे। तो हो सकता है कि उस कॉइन को, मतलब जो एक्सचेंज होता था Trade में, है ना, पैसे जो मिलते थे, वो शायद उन्होंने कॉइन में ना कन्वर्ट करा के उसे किसी और फॉर्म में रखा हो। ठीक है, आगे देखते हैं अभी और। We can hardly Um, examined here all these points in detail, suffice is to say that the fall of the Roman Empire did not seriously affect India's trade with the West, and since two large empire, Byzantine Empire with its base Constantinople, ठीक है, and the Sasanian uh, Empire based in the Iran rose during the subsequent period, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या कहा गया। अब बाकी चीज़ों को अगर हम अच्छे से डिटेल में पढ़ते हैं तो यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि रोमन एम्पायर का जो फॉल हो गया था, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने तो ये कहा कि उधर western में जो रोमन एम्पायर थी जिसके साथ भारत का ट्रेड चलता था उसका फॉल हो गया था, उसका डिक्लाइन हो गया था, तो इसीलिए इंडिया पर उसका बहुत प्रभाव पड़ा। लेकिन बहुत सारे जो लोग हैं उनका ये मानना है कि जो रोमन एम्पायर जब पूरी तरह से डिक्लाइन हो गई थी तो इसका भारत के ट्रेड पर फ़र्क पड़ा, लेकिन सीरियसली इतना ज़्यादा कोई नहीं पड़ा कि वो भारत के ही ट्रेड को ख़त्म कर दे, क्योंकि जैसे ही रोमन एम्पायर ख़त्म हुआ, लेकिन दो बड़े एम्पायर तो और थे ना, ठीक है ना, दो एम्पायर्स तो थे, जैसे कि एक तो बेजेंटाइन एम्पायर हो गया, हम्म, और दूसरा जो सेसेनिड एम्पायर है जो कि ईरान में था, ये भी इस टाइम पर अपने अच्छे खासी ग्रोथ कर रहा था। तो इन दोनों एम्पायर्स के साथ तो इंडिया का ट्रेड चल रहा था। Both of them took keen interest in trade with India and the Indian Ocean region. और ये दोनों ही एम्पायर ऐसी थी जो इंडिया के साथ ट्रेड करने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थी, ठीक है, और इंडियन ओशियन के थ्रू ट्रेड होता था भारत और इन दोनों एम्पायर्स के बीच में। After the rise of the Arab Empire in the 7th century, the Arab expanded the trade of the West to India and Southeast Asia and China. अब जैसे ही अरब एम्पायर का सेवन सेंचुरी में राइज होता है तो जो अरब है वो भी अपने ट्रेड को एक्सपेंड करते हैं इंडिया के western साइड की तरफ, साउथ एशिया की तरफ, चाइना की तरफ। तो इंडिया का ट्रेड फिर रुका कहाँ? There is no reason to believe that Indian traders were excluded from this expanded trade. तो हमारे पास ऐसा कोई भी पक्का रीज़न नहीं है कि जिससे हम ये कह सकें कि जो इंडियन ट्रेडर्स हैं अब उनको पूरी तरह से इस बढ़ते हुए ट्रेड में उन्होंने कोई हिस्सा नहीं लिया या उनको इन्वॉल्व नहीं किया गया। Gold coin, silver continue to come in, uh, into India in return for its favourable trade. देखिए भारत में उस समय गोल्ड और सिल्वर आया है, जो भारत वाले ट्रेड करते थे वो जो भी चीज़ें बाहर जाके बेचते थे या जो भी यहाँ से खरीद के लेके जाते थे उसके बदले में वो उन्हें गोल्ड और सिल्वर देते थे। तभी तो भारत में उस समय का इतना गोल्ड और सिल्वर इकट्ठा हुआ कि उन्होंने टेम्पल बना के खड़े कर दिए। That is why India continue to be considered a country full of gold and silver and attractive price for the foreigners to invade and trade with. ठीक है, तो इसमें ये कहा गया है कि इंडिया के पास इसीलिए तो इतना सारा गोल्ड और सिल्वर हो गया क्योंकि वो बाहर के लोगों से ट्रेड करते थे, फॉरेनर्स को यहाँ तक कि वो अट्रैक्टिव जो प्राइजेस वगैरह हैं वो भी देते थे जब वो उनके साथ ट्रेड करते थे। ठीक है, और बहुत सारे जो फॉरेनर्स हैं वो यहाँ पर जाकर इन्वेड करते थे या ट्रेड करते थे तो वो भी यहाँ से लेके जाते थे। Why the gold and silver what not, uh, was not, sorry, was used for decorating temple and palaces or for the jewelry and simply buried for future use.
क्योंकि उस समय का जो गोल्ड है, सिल्वर है, वो टेम्पल्स में, पैलेसेस में उसको सजाने के तौर पे यूज़ किया जाता था, ज्वेलरी बनवा ली जाती थी। और बहुत सारे लोग तो ऐसे थे कि उसको बरीड करते, मतलब उसको कहीं ना छुपा के ज़मीन में रख दिया करते थे जिससे कि उसे वो फ्यूचर में यूज़ करें। नॉट यूज्ड फॉर कॉइनेज, लेकिन कॉइन को बनाने के लिए किसी ने भी उस गोल्ड और सिल्वर का यूज़ नहीं करा। तो इसीलिए आंसर सिंपल है कि अगर कोई भी हिस्टोरियन इस बात पे, इस तर्क पे जाता है कि उस समय कॉइन नहीं मिले हैं गोल्ड और सिल्वर के, तो इसलिए इंडिया का ट्रेड नहीं चल रहा था उस समय, वो डिक्लाइन पर था, तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि कॉइन के अलावा बाकी बहुत सारा गोल्ड और सिल्वर मिला है अलग-अलग फॉर्म में। हो सकता है उस समय जिस भी डायनेस्टी का रूल रहा हो या जिस भी मतलब इस पूरे देश में जिसका भी रूल रहा हो, वो लोग इंटरेस्ट ही ना हो, जो इंटरेस्टेड ही ना हो कॉइन बनाने में। We have seen how a large number of states arose in the country during the period and the growing power and the authority of those holding superior rights in land. Okay, many of these kingdom expanded agriculture by building barns, wells, in some instances as in the Bengal, Sindh, Tamil country in order to strengthen their own position. अब यहाँ पर ये टाइम ऐसा था बीच में जो हमने पूरा पढ़ा था पीछे तीन चैप्टर्स में कि बहुत सारे large number of states country में अलग-अलग देखे जाते हैं अलग-अलग जगह पर। सबका अपना एक ग्रोइंग पीरियड था और सब क्या चाहते थे, लैंड पर कंट्रोल करना चाहते थे, क्योंकि लैंड पर कंट्रोल करने का मतलब है कि वहाँ से अच्छा प्रोड्यूस होगा, उस लैंड को एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे। बहुत सारे किंगडम्स ने अपना एक्सपेंशन किया एग्रीकल्चर के थ्रू, एग्रीकल्चर को बढ़ाया, वहाँ पर कुएँ वगैरह ये सब बनाई, बिल्डिंग्स बनाई, ठीक है, जैसे कि बंगाल, सिंध और जो तमिल कंट्री है उन्होंने अपनी जो पोजीशन है उसको काफ़ी स्ट्रॉन्ग किया। The ruler invited Brahmans to settle down by giving them grants of rent free land. इन लोगों ने क्या किया, जो रूलर्स थे उन्होंने ब्राह्मण्स को इनवाइट किया कि आप आकर इन ज़मीनों पे रहो और आपके लिए क्या है, ये रेंट फ्री है। Since the bulk of these lands were uncultivated and many tribesmen who were nomads or cattle rearers or the food gatherers were induced to settle down to agriculture. अब इन ब्राह्मण्स ने क्या, लैंड तो इनको मिल गई, लेकिन इन्होंने उस पर खुद ना काम करके इन्होंने क्या कहा, जो ट्राइब्समैन थे, ठीक है, उनसे कहा कि तुम इधर उधर नोमैडिक लाइफ जीते हो, इधर उधर बंजारों वाली ज़िंदगी जीते हो, मैं हम तुम्हें ज़मीन देंगे, ठीक है, और अपने जानवरों के साथ तुम यहाँ पर रहो और इन ज़मीनों पे क्या करो, एग्रीकल्चर करो। Such expansion of cultivation further strengthened the position of the local chief and the Samantas. अब इससे क्या हुआ, जो ब्राह्मण थे उनकी जो पोजीशन है वो और ज़्यादा पावरफुल हो गई, क्योंकि जो ज़मीनें अभी उन्हें कुछ भी नहीं दे रही थी, सिर्फ उनको रहने के लिए ऐसे तो दे दी थी रूलर्स ने कि यहाँ पर आप रहो, आपको रेंट नहीं देना। अब उन्होंने उस ज़मीन का यूज़ करा जो ट्राइबल पीपल थे उनको देकर कि तुम यहाँ पर रहो और कल्टीवेशन करो, जो भी प्रोड्यूस होता है उसका इतने परसेंट तुम रख लो और बाकी का हमें रिवेन्यू के तौर पर दे देना। तो ऐसे हुआ। तो यहाँ पर कल्च-, जो अब कल्टीवेशन का एक्सपेंशन तो हुआ, ठीक है, इसमें भी कोई बात नहीं है, दिमाग तो लगाया उन ब्राह्मण्स ने, तो उन कल्टीवेशन हुआ, ठीक है, जो लैंड है वो उस किंग के अंडर आ गई, अच्छा प्रोड्यूस जा रहा है, रिवेन्यू जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पर जो लोकल चीफ थे और जो समानतास थे उनकी पोजीशन क्या हो गई, स्ट्रांग हो गई।
ये लोकल चीफ और सामंतास कौन थे? जिनके पास बहुत सारी लैंड थी, ठीक है। उसमें कुछ ब्राह्मण्स भी थे और कुछ जो, अ, दूसरे जो लोग थे जो ब्राह्मण्स नहीं थे वो भी थे, जैसे जो रूलर्स के अंडर जो किंग वगैरह होते हैं उनके अंडर जो काम करते हैं। We do not know the impact of this development on trade. The growth of small town which catered to the local trade along with the greater local self-sufficiency seem to have gone hand in hand. ठीक है, अब देखिए पूरी तरह से इस बात का हमारे पास कोई भी, अ, हम कह सकते हैं प्रूफ नहीं है कि अगर हम ये कह सकें कि उस समय जो ये छोटे-छोटे टाउन्स बने हैं, जो ये खाली ज़मीन थी इसका यूज़ करके लोगों ने वहाँ पर कल्टीवेशन करा, एग्रीकल्चर करा, फिर वहाँ से जो प्रोड्यूस आया उसका उन्होंने गुड्स में कन्वर्ट कर दिया उसको, और फिर उन्होंने जो चीज़ें अभी वो बाहर से ख़रीद के ला रहे थे उन्होंने आपस में ही वहाँ एक दूसरे को ख़रीदना बेचना शुरू कर दिया। तो इससे क्या हुआ, वहाँ का लोकल Trade बढ़ गया, लेकिन वो जो लोग अभी बाहर जा रहे थे Trade करने के लिए, उन चीज़ों को ख़रीदने के लिए, वो कहीं ना कहीं रुक गया। ठीक है। In North India, in particularly the decline of long distance trade within the country apparently led to the decline of trade guilds or shrenis and the Sangh. अब इससे हो क्या सकता था? इससे ये हो सकता था, ये शायद हुआ हो नॉर्थ इंडिया में अगर Trade घटा है, ठीक है, अब यहाँ पर जो लोग अभी लॉन्ग डिस्टेंस Trade कर रहे थे, अब उनको वो चीज़ जब अपने पड़ोस में ही मिल रही है तो वो क्यों करेंगे फिर लॉन्ग डिस्टेंस Trade। तो यहाँ पर पहले होता क्या था कि जब भी जो लोग थे, ट्रेडर्स थे, जब वो Trade करने जाते थे तो उनका ना एक कारवां निकलता था पूरा का पूरा, ठीक है, उसे बोलते थे गिल्ड या फिर श्रेणी, जो उसका हेड होता था। The guilds have often consisted of people belonging to different caste. और इस गिल्ड में, इस पूरे कारवां में बहुत सारे लोग होते थे और ये सब डिफरेंट कास्ट के होते थे, कोई ये पर्टिकुलर कोई ये कास्ट नहीं है, ये ध्यान रखना आप। और इनके अपने खुद के रूल्स ऑफ कंडक्ट होते थे, ठीक है, जो हर इंसान को इनके ग्रुप के जो लोग थे उनको मानना पड़ता था। वर इंटाइटल्ड टू लैंड और बोरो मनी और रिसीव एंडोमेंट, और आपस में ये एक दूसरे को पैसे वगैरह भी उधार वगैरह दिया करते थे। With the decline of long distance trade and commerce, these bodies lost their former importance. अब जब Trade में, जो लॉन्ग डिस्टेंस Trade में जब डिक्लाइन आया तो ये जो गिल्ड्स थे, जो ये श्रेणीज थी, इनकी जो इम्पोर्टेंस पहले थी अब वो धीरे-धीरे वो इम्पोर्टेंस ये खोते जा रहे थे। वी फाइंड वेरी रेफरेंस, क्यों खोते जा रहे थे सबसे पहले ये भी जानते हैं कि पहले तो Trade यही करते थे, कहीं बाहर जाते थे, वहाँ से चीज़ें खरीदी, फिर यहाँ कर बेची, लेकिन अब यहाँ के लोगों को इनसे कुछ लेने की ज़रूरत ही नहीं है, ना बाहर जाकर Trade करने की ज़रूरत पड़ रही है, ठीक है। और इनमें से भी कुछ लोग ऐसे थे जो पहले श्रेणी के मेंबर हुआ करते थे, लेकिन अब वो निकल के वो खुद अपना एग्रीकल्चर कर रहे हैं कि भाई हमें तो यही लैंड मिल रही है, हम तो यहीं करेंगे। तो इस तरह से इनकी जो वैल्यू थी वो कम होती जा रही थी। We find very few reference in North India during the period to guild receiving endowment, and in the course of time some of the old Shreni emerged as subcaste. ठीक है, और ये बहुत सारी ओल्डर श्रेणी ऐसी थी अब जो सब कास्ट बन के निकल रही थी, जैसे कि दुआ, अ, दुआसा श्रेणी, ठीक है, which was guild become sub caste of the Vaishya. ये क्या बन के निकली, ये सब कास्ट बन के निकली किसकी, वैश्यास के अंडर, ठीक है। And Jainism which was patronized by the mercantile section also received a setback in North India. Okay, तो ये आप इतना समझ गए होंगे।
ये जैनिज्म थे ना, ये भी ट्रेडर्स वगैरह को काफ़ी सपोर्ट करते थे, ठीक है। तो आपको तो समझ में आ गया एक ये एग्जाम्पल, ठीक है। तो अब ये जो श्रेणी थी इन्होंने अभी अपने आप को, अभी तक तो ये श्रेणी कोई कास्ट नहीं थी, ठीक है, लेकिन अब इन्होंने अपने आप को कौन सी कास्ट का बताना शुरू कर दिया, तो वैश्यास का बताना शुरू कर दिया कि ये किसके अंडर आते हैं, ये वैश्यास कास्ट के अंडर आते हैं। बाकी तो मैंने आपको वर्ण सिस्टम बताया ही था, सबसे ऊपर ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य और फिर शूद्र। तो इन्होंने अपने आप को किसने बताना शुरू करा, वैश्यास में। In some of the Dharmashastra which were written during this period, a ban is put on travel beyond the areas where the munja grass does not grow or where the black gazelle does not roam, this is outside Indian proper. अब यहाँ पर बहुत सारे जो लोग थे जिनकी इच्छा थी कि वो बाहर ट्रेड करने के लिए जाए, तो यहाँ के धर्मशास्त्र में क्या लिखा हुआ था कि जो मुंजा ग्रास है, ठीक है, जहाँ तक वो ग्रो है बस आप उसी के अंदर अंदर ट्रेड करो, जहाँ से जो ये मुंजा ग्रास है, जहाँ इसका उगना बंद है उसके बाहर आप नहीं जाओगे, नहीं जाओ मतलब चले जाओगे तो क्या हो जाएगा, धन भ्रष्ट हो जाएगा। तो ये मुंजा ग्रास जो भारत में पाई जाती थी, जैसे कि एक मिथ ये भी था कि अगर आपने समुद्र को पार कर लिया तो आपका धन भ्रष्ट हो जाएगा, तो उसी तरह से ये था। Travel across the salt sea who also considered polluting, जैसे कि मैंने अभी बताई थी आपको कि अगर उस सॉल्ट सी को आप क्रॉस करोगे तो क्या हो जाएगा, आपका जो धर्म है वो भ्रष्ट हो जाएगा। लेकिन इन सब बैन्स को लोगों ने, यहाँ पर रह रहे जो लोग थे उन्होंने बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया, सीरियसली बिल्कुल भी नहीं लिया, ठीक है। जिनको ट्रेड करना था वो बाहर जाके उन्होंने ट्रेड करा है, वो इस डर से यहाँ पर ही नहीं बैठे। बहुत सारे इंडियन मर्चेंट्स थे, फिलोसफर्स थे, मेडिकल मैन, क्राफ्ट्समैन, ये सब बगदाद गए जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, ठीक है, मुस्लिम टाउन वेस्ट एशिया में वहाँ पर गए इसी पीरियड में, जिस पीरियड में ऐसा कहा जा रहा था कि बाहर जाओगे तो आपका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। The ban was mean for Brahmans only, और बाद में ये जो बैन था ये सिर्फ किसके लिए रह गया, सिर्फ ब्राह्मण्स के लिए रह गया, क्योंकि उन्होंने ये इस तरह का बैन बनाया था ये है, और फिर वही इस चीज़ को मानते हुए रह गए बस। Was mean to discourage to many Indians going to the areas dominated by the Islam in the west and Buddhism in the east for the fear of bringing back heretical religious ideas which may be embarrassing and unacceptable to the Brahmins and the ruling groups. वो क्यों चाहते थे कि लोग ना जाए बाहर, क्योंकि लोग बाहर जाएंगे तो वहाँ के धर्म को देखेंगे, वहाँ की आइडियोलॉजी को देखेंगे और हो सकता है कि यहाँ के लोग वहाँ से इंप्रेस हो जाए, और जब वो वापस यहाँ पर आए तो वो वहाँ की जो आइडियोलॉजीज है उसको यहाँ पर आकर प्रीच करें। तो इसीलिए जो ब्राह्मण्स थे वो ये सोचते थे कि कहीं जो उनका वर्चस्व यहाँ है भारत में वो ख़त्म ना हो जाए और जो लोग कहीं बाहर से कुछ ऐसा ना सीखा और यहाँ कुछ ऐसा ना फैला दे कि जो हमारी वैल्यू है वो कम हो जाए। होता है ना कि जब आप कहीं बाहर एक्सप्लोर करते हो तो आपका बहुत कुछ पता चलता है, ठीक है ना, आपकी थिंकिंग चेंज होती है। तो वो नहीं चाहते थे कि जो लोग हैं उनकी थिंकिंग इस तरह से चेंज हो। The ban on sea travel did not interfere with the growth of India's overseas trade with the countries of Southeast Asia and China. देखिए ये जिन्होंने सी ट्रैवल पे जो बैन लगा दिया था इसने कोई फ़र्क नहीं डाला जो इंडिया का वो था ट्रेड था ओवरसीज ट्रेड, क्योंकि लोग तो जा रहे थे बराबर, लोगों का ट्रेड बराबर चल रहा था साउथ ईस्ट एशिया के साथ, चाइना के साथ, उधर जो मुस्लिम कंट्रीज थी उनके साथ। A trade between South India and the country of South East Asia had started from the six century onwards, और ये सिक्स सेंचुरी ऑनवर्ड तक से चल रहा था बढ़िया ट्रेड, ठीक है। The growing geographical knowledge about the countries of the areas is reflected in the literature of that time, क्योंकि पता चलता है हमें उस समय की जो लिटरेचर है उससे।
The peculiar feature of the language of the area dress are mentioned in the book of period such as the Harisen Brihat Katha Kosh. ये जो हरिसेन जी की जो बुक है, ठीक है ना, बृहत कथा कोश, इसमें आपको उस समय की जो लैंग्वेजेस हैं, ड्रेसेस हैं, उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ने के लिए मिलती हैं। बहुत सारी स्टोरीज़ हैं जिससे कि हमें पता चलता है कि उस समय के जो इंडियन मर्चेंट्स थे, ठीक है, वो जब किसी भी वाटर वगैरह को क्रॉस, मतलब किसी भी सी वगैरह क्रॉस करते थे, उनसे रिलेटेड उनकी जो स्टोरी है, जब वो ट्रेड करने जाते थे उससे रिलेटेड, ठीक है, वो सारी स्टोरीज़ है उनको भी कंपोज किया गया है। आगे देखते हैं। The Indian merchants were organized in guilds and the most famous of them being the Manigraman and the Nandeshi. देखिए बहुत सारे जो इंडियन मर्चेंट्स थे, मैंने आपको बताया, जो भारतीय व्यापारी थे, वो कैसे चलते थे, एक कारवा में चलते थे, इसमें बहुत सारे लोग होते थे और उसको बोलते थे गिल्ड्स बोलते थे या फिर श्रेणी बोलते थे। इन श्रेणियों में कोई ये एक ही श्रेणी नहीं होती थी, बहुत सारे होती थी, ठीक है ना, कि ये दस मेंबर, ये दस लोगों का ग्रुप हो गया, ये एक श्रेणी हो गई, फिर दूसरी हो गई। जैसे आजकल होता है ना, कोई एक बिजनेसमैन तो है नहीं, कोई एक कंपनी तो है नहीं, बहुत सारी हैं, तो ऐसे तब भी बहुत सारे गिल्ड्स थी। उसमें जो सबसे फेमस थी वो थी मनी ग्रामण और नंदेशी, ये दो बड़ी फेमस थी उस टाइम पर, बहुत एक्टिव थी। These guild displayed a spirit of enterprise, ठीक है, आपसे बता रखा है कि ये एंटरप्राइज में भी इंटरेस्ट था इनका, रिटेलिंग में भी, होलसेल ट्रेड में भी, और ना, और फॉरेन कंट्रीज़ के साथ ही अपना अच्छा खासा इनका ट्रेड चल रहा था। ये बहुत बड़े बड़े हैंडसम ग्रांट्स भी देते थे टेम्पल्स को, ठीक है, जिससे कि उस समय के centre of social cultural life and sometime also advanced money for trade. को समझ सकते हो आप कि मतलब उस समय कितना अच्छा कमाते होंगे जब ये बड़े बड़े ग्रांट्स भी दे रहे हैं। Many of the Indian traders settled down in this country and some of them took wives from the local population. The priest followed the trader, and in this way both Buddhist and Hindu religious ideas were introduced in the area. अब देखिए बहुत सारा टाइम ऐसा आ गया, ठीक है, तो अब जैसे कि होता था कि बहुत सारे जो इंडियन ट्रेडर्स हैं वो किसी दूसरे देश में गए, कभी-कभी ये होता था कि वो वहीं पर बस जाते थे, वहीं की जो वुमेन होती है उनको पकड़ा और उनसे शादी वगैरह कर ली, ठीक है, पकड़ना नॉट इन द सेंस कि ज़बरदस्ती, कि मतलब वहाँ पर रह रहे हैं उनको अच्छा लगा और वहाँ पर उन्होंने किसी लेडी से शादी कर ली, वो वहीं सेटल हो गए। ऐसा भारत में भी देखा गया है, जो बाहर से जो ट्रेडर्स आते थे उनको यहाँ पर फ़ायदा लग रहा है तो उन्होंने यहाँ की औरतों से शादी कर ली, तो इस तरह भी होता था। अब जो प्रिस्ट थे, जो अब तक कहते आ रहे थे कि बाहर जाओगे तो धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, अब उन्होंने देखा ये ट्रेडर्स तो बहुत कमा रहे हैं, बहुत फ़ायदा हो रहा है, इन्होंने भी क्या करा, ट्रेडर्स को फॉलो करना शुरू कर दिया। और इस तरह से बुद्धिस्ट और हिंदू रिलीजियस जो आइडियाज़ थे वो इंट्रोड्यूस हुए इन एरियाज़ में, क्योंकि अब जो लोग थे उसमें बहुत सारे प्रिस्ट भी थे जो अब मर्चेंट बन गए थे। वो जब बाहर जाएंगे तो कहीं ना कहीं अपनी जो आइडियाज़ है बाहर लोगों को बताएंगे, ठीक है, मुँह पर उंगली रख के तो नहीं बैठे रहेंगे। तो इस तरह से जो हमारे बुद्धिस्ट और जो हमारे हिंदू रिलीजियस बिलीफ है वो भारत के बाहर पहुंची और धीरे धीरे जब पहुंची तो बहुत सारे जो ऐसे रूलर्स भी आए बीच में जिन्होंने अपने मिशनरीज भी भेजे। The Buddhist temple of Borobudur in the Java and the Hindu temple of Angkor Wat in Cambodia testify to the spread of both this region there.
बुद्धिस्ट टेम्पल है बोरोबुदुर जावा में और हिंदू टेम्पल अंकोरवट कंबोडिया में, दोनों का ध्यान रखना। बोरोबुदुर कहाँ पर है? जावा में, और अंकोरवट कहाँ है? ये आपका कंबोडिया में। तो इस तरह से आप समझ सकते हो कि किस तरह से जो हमारे रिलीजियस बिलीफ थे वो यहाँ तक फैले, तभी तो यहाँ पर बुद्धिस्ट टेम्पल देखने के, के लिए मिल रहा है और यहाँ पर Hindu temple. Some of the ruling families of the areas were semi Hinduised. बहुत सारी यहाँ पर रूलिंग फैमिलीज ऐसी आई हैं जो सेमी हिंदुइज्ड हुई हैं, ठीक है, पूरी तरह से हिंदू नहीं है लेकिन काफ़ी हद तक वो क्या है, हिंदू कल्चर को फॉलो करती हैं। वो हमेशा ट्रेड और जो कल्चरल रिलेशन रही है भारत के साथ, हमेशा उसको वेलकम करती थी। In this way Indian culture mingled with the local culture to establish new literary and cultural form. इस तरह से जो इंडिया का जो कल्चर था वो मिंगल हुआ दूसरे कंट्रीज़ के लोकल कल्चर के साथ, और यहाँ से बहुत सारी जो नई लिटरेरी और जो कल्चरल फॉर्म है वो स्टैब्लिश हुई। Some observers think that the material prosperity of the South Asian countries, the growth of civilization and establishment of large state was based in large measure on the introduction of Indian techniques of irrigated rice cultivation. तो बहुत सारे जो लोग हैं उनका ये मानना है कि जो साउथ ए, जो साउथ ईस्ट एशियन जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पर जिस तरह से सिविलाइजेशन की ग्रोथ हुई है, बड़े-बड़े लार्ज स्टेट बने हैं, वो सिर्फ इसलिए बने हैं क्योंकि उन लोगों के रिलेशन थे भारत के साथ, और यहाँ से उन्होंने भारत की जो टेक्निक्स थी कि राइस कल्टीवेशन कैसे होता है, क्योंकि वहाँ पर राइस बहुत अच्छा होता है, तो वहाँ पर इसीलिए उन्होंने जब टेक्निक सीखी इंडियन की कि राइस को कैसे उगाना चाहिए, वो उनको अच्छी लगी, उन्होंने बहुत अच्छे से सीख ली और उसी चीज़ का फ़ायदा लेकर उन्होंने वहाँ पे जो हम कहेंगे बहुत अच्छी ग्रोथ देखी गई। The chief Indian ports for sailing to Java, Sumatra was Tamralipti in Bengal. In most of the stories of the period, merchant start for Swarndeep और to Katha from Tamralipti. देखिए बहुत सारे चीफ इंडियन पोर्ट्स हैं, ठीक है, आ, जो बाहर उनके साथ ट्रेड करते थे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ, जैसे कि जावा हो गया, सुमात्रा हो गया, ताम्रलिप्ति हो गया, ठीक है, है ना, ये सब कहाँ पर है आपके बंगाल में है। इस पीरियड में आपको बहुत सारी स्टोरीज मिलेंगी जिसमें जिक्र किया हुआ है मर्चेंट के साथ साथ कि वो कहाँ कहाँ जाते थे, स्वर्णद्वीप जाते थे। स्वर्णद्वीप किसका नाम था? जो आपका मॉडर्न इंडोनेशिया है उसका नाम स्वर्णद्वीप था, ठीक है। कठा, ठीक है, ताम्र जो अभी आपका मलाय है, जम्बूद्वीप, सॉरी ये तो ताम्रलिप्ति से हो गया। Fourteen century writer in the Java speak of people from the Jambudweep. Same वैसे ही अगर आप जब जावा जाओगे तो जावा में जो आपके राइटर्स आपको मिलेंगे उन्होंने भारत को क्या नाम दिया है? जम्बूद्वीप नाम दिया है, ठीक है। Karnataka, South India got Bengal containing unceasing in a big numbers in the large sheep. तो उन्होंने वहाँ के लोगों ने यहाँ के बारे में अपनी स्टोरीज लिखी है और यहाँ के लोगों ने वहाँ के बारे में अपनी स्टोरीज लिखी है। Traders from Gujarat also took part in this trade. तो जो गुजरात के ट्रेडर्स थे वो भी जाते थे वहाँ पर ट्रेड करने के लिए। On account of its prosperity China had become the main focus of the trade in Indian Ocean. ठीक है, चाइना का भी काफ़ी बड़ा रोल था इसमें इंडियन ओशियन में ट्रेड करने का। Chinese consumed enormous quantities of spices which were imported from Southeast Asia and India. जो चाइना वाले थे बहुत सारे जो स्पाइसेस वगैरह है उसको लेके जाते थे साउथ ईस्ट एशिया से और इंडिया से, ठीक है। और क्या इंपोर्ट करते थे? आइवरी, ठीक है। The best of which came from the Africa, glassware which came from West Asia. और यहाँ तक कि जो अफ्रीका, वेस्ट एशिया, ठीक है, यहाँ से भी वो आइवरी वगैरह का इम्पोर्ट करते थे। To these were added medicinal herbs like incense and all types of rare commodities. तो ठीक है, ये सारी चीज़ों का ट्रेड चलता था जो चाइना करता था बाकी देशों के साथ। Generally products from Africa and West Asia did not go beyond Malabar in South India, nor did many Chinese ships go beyond the Moluccas in the South East Asia. तो यहाँ पर एक लिमिट बता रखी है कि कहाँ से कैसे कैसे ट्रेड होता था। कभी कभी देखिए कैसे होता था कि ये इंडिया है, यहाँ से अफ्रीका के साथ कोई ट्रेड हुआ, यहाँ पर आ गया, और यहाँ से फिर चाइना वाले ले गए, ऐसे भी होता था, ठीक है ना। तो डायरेक्टली यहीं पर ज़रूरत नहीं थी जाने की, ना इनको यहाँ पर जाने की ज़रूरत थी, तो इस तरह से भी ट्रेड होता था। Nor did many Chinese ships go beyond the Moluccas in the South East Asia. तो बता रखा है बहुत सारे जो चाइनीज शिप हैं वो इससे आगे नहीं जाते थे। Thus both India and South East Asia were important staging centre for trade between China and the countries of West Asia and Africa. जैसे मैंने आपको कहा कि जैसे कि ये इंडिया है, इधर साउथ जो Southeast Asian countries है, ये एक सेंटर का रोल प्ले करती थी इधर western countries के बीच में, उधर चाइना के बीच में, दोनों यहाँ के मिल लिया करते थे। या ये जो लोग जाते थे यहाँ से कुछ खरीद के लेकर आए, ठीक है, और फिर यहाँ पर इधर चाइना को कर दिया, ठीक है, जो चाइना वाले लाए अपना कुछ भी, उन्होंने यहाँ इंडिया में छोड़ दिया, इंडिया से यहाँ अफ्रीका वाले ले गए। तो इस तरह से यहाँ पर इंडिया या फिर जो साउथ ईस्ट जितनी भी कंट्रीज़ हैं वो सारा यहाँ पर सेंटर की तरह काम करती थी। Okay, Indian trader specially from the Tamil country and the Kalinga, ठीक है, जिसे हम उड़ीसा और बंगाल वाला पार्ट जो कलिंग वाला है, उन्होंने बहुत ही एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है ट्रेड में। किसके साथ? पर्शियन के साथ। और अगर हम बात की बात करें तो अरब्स के साथ भी इन्होंने काफ़ी अच्छा ट्रेड किया है, ठीक है, तमिल और जो कलिंग वाला पार्ट है। Much of the trade to China was carried in Indian ships. बहुत सारा जो ट्रेड था जो चाइना होके जाता था वो इंडियन शिप्स के थ्रू जाता था। India the teak wood of Malabar, Bengal, Burma providing the basis of strong tradition of ship building. यहाँ पर शिप बिल्डिंग बहुत अच्छी थी, Malabar, Bengal, Burma. The weather condition were also such that it was not possible for a ship to sail strength from the Middle East to China. और अगर मिडिल ईस्ट से चाइना की बात करें तो यहाँ पर इतना ईजी नहीं होता था शिप वगैरह ले जाना। The ship would have to wait for a long period in the ports in between for favourable wind. इस तो इसीलिए जो शिप्स हैं उनको एक फेवरेबल विंड को लाने के लिए, मतलब जब तक कोई उनके हिसाब से विंड्स वगैरह नहीं चलेंगी, ज़्यादा तेज़ हैं तो तब तक वो थोड़ी कम नहीं हो जाएंगी, तब तक के लिए उनको ना काफ़ी लंबे टाइम तक एक वेट करना पड़ता था लॉन्ग पीरियड के लिए कि जब फेवरेबल कंडीशन हो जाएंगी तब वो चलेंगे। Which blew from the west to the east before the monsoon and from the east to the west after the monsoon. ठीक है, तो मानसून से पहले कैसे चलती थी वो? वेस्ट से ईस्ट, वेस्ट से ईस्ट ऐसे चलती थी, ठीक है, ऐसे। और मानसून के बाद ईस्ट से वेस्ट, तो उसी हिसाब से फिर ट्रेड होता था, है ना भाई। जब मानसून इधर से चल रही है विंड तो इधर वाले लोग इधर जाएंगे तो ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा उन्हें, है ना, क्योंकि भाई विंड के साथ साथ जल्दी पहुँच जाएंगे, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल वो इधर से कोई ट्रेड नहीं करेंगे, ऐसे होता था, ठीक है। थोड़ा टाइम के लिए ये लोग शांत बैठ जाएंगे कि वही खुद आ जाए, ऐसे होता था। तो ये लोग विंड्स को इस तरह यूज़ करते थे।
The main seaport for the foreign trade in China during this period was Canton, Kanfu, as the Arab trader called its Buddhist scholar went from India to China by the sea route. तो सबका ज़्यादातर, अ, जो मिलना जुलना था वो कहाँ पर था, सी रूट पे ही होता था, ठीक है। बहुत सारे जो, अ, बुद्धिस्ट स्कॉलर हैं वो भी कहाँ से आए हैं, went from India to China. बहुत सारे लोग गए हैं इंडिया से चाइना जिसमें बुद्धिस्ट स्कॉलर थे, तभी तो जो बौद्ध धर्म है वो इतना ज़्यादा फैला चाइना में। The Chinese chronicles tell us that the number of Indian monks in the Chinese court toward, तो इसमें चाइनीज़ क्रॉनिकल्स में मतलब कि जो चाइनीज़ जो भी आपके पास जो, मतलब उनके पास जो भी अकाउंट्स वगैरह है उसमें बताया है कि किस तरह से बहुत सारे जो इंडियन मॉन्क्स थे वो चाइनीज़ कोर्ट में गए हैं, तो आना जाना बराबर लगा रहता था। To the close of the tenth and the beginning of the eleventh century was the highest in the Chinese history. Okay, Chinese account of slightly earlier period tell us the Canton river was full of ship from India. तो चाइनीज़ अकाउंट हमें बताते हैं कि पहले के टाइम में जो कैंटॉन रिवर थी वो पूरी तरह से किससे फिल होती थी, वो फुल होती थी जो इंडिया से जो शिप्स आ रहे हैं। अब आप खुद समझ सकते हो कि इंडिया, पर्शिया, अरेबिया से जो शिप आ रहे हैं वो कैंटॉन रिवर थी जो चाइना में वो पूरी फुल होती थी। It, it says that Canton itself there were three Hindu temples in which Indian resided. यहाँ पर यहाँ तक कि तीन हिंदू टेम्पल भी थे जहाँ पर जो भारतीय थे वो रहते थे। The presence of Indians in the Chinese Sea is testified to by the Chinese record, to which give the credit of introducing cotton into the Japan to two Indians who were carried over to the country by the black current. तो यहाँ तक कि आपको सिर्फ चाइना तक ही नहीं बल्कि जब आप जापानीज रिकॉर्ड भी चेक करोगे तो वो भी बताते हैं कि जो भारतीय थे वो उनके यहाँ तक भी ट्रेड करने के लिए आए हैं और उन्होंने ही जापान में किसको इंट्रोड्यूस करा है, कॉटन को इंट्रोड्यूस किया है। Indian rulers particularly Pala and the Sen ruler of Bengal and the Pallava and the Chola ruler of South India tried to encourage this trade by sending a series of embassies by Chinese emperors. यहाँ के जो रूलर्स थे, जैसे हमने डायनेस्टी में तो बता दी है कि पाल हो गए, सेन हो गए जो बंगाल में रहते थे, पल्लव चोला जो साउथ में रहते थे, वो हमेशा यही कोशिश करते थे कि जितना हो सके उतना ट्रेड को एनकरेज करें और इसके चलते वो बहुत सारे जो एम्बेसीज होती थी उनको चाइनीज़ एम्परर के पास भेजते रहते थे, जिससे कि एक अच्छे संबंध बने रहे और ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा होता रहे। चोला रूलर राजेंद्र फर्स्ट, जिसके बारे में हमने पढ़ा था अभी लास्ट टू वीडियोज़ में, राजेंद्र फर्स्ट को पता था कि ट्रेड के क्या इंपॉर्टेंस है, ये इन्होंने नेवल एक्सपेडिशन शुरू करा, किसके खिलाफ, अगेंस्ट माल्य और neighbouring countries to overcome their interference in the trade with China. क्योंकि ये क्या करते थे, जब ये चाइना के साथ ट्रेड करते थे तो बीच में कुछ कंट्रीज ऐसी थी जो बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करती थी। अब ये चीज़ राजेंद्र फर्स्ट को बिल्कुल पसंद नहीं थी, वो ये चाहते थे कि जो इंडियन ट्रेडर्स हैं उनको बीच में कहीं ना रोका जाए। The embassy sent to China by Rajendra first travel in an Indian ship, ठीक है ना। तो अब इन्होंने क्या करा, ये अपने एम्बेसीज को चाइना भी भेजते हैं राजेंद्र फर्स्ट, ठीक है, जो इंडियन शिप में जाते हैं। There is a evidence to show that there were many shipyard which were located on the west coast including Gujarat. तो बहुत सारे उस टाइम पे वेस्ट कोस्ट पे बहुत सारे शिपयार्ड्स वगैरह होते थे, ठीक है, गुजरात तक भी पोर्ट्स वगैरह अच्छे से बने होते थे।
Growth of India's foreign trade in area was based on a strong maritime tradition, including shipbuilding, skill enterprises of its trade. अब देखिए सब कुछ बहुत ही ज़्यादा सी रूट के थ्रू हो रहा है ज़्यादा सारा ट्रेड, तो इसीलिए आपकी शिप बिल्डिंग होनी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर उस टाइम पर जो शिप बिल्डिंग थी उनकी जो स्किलफुल मतलब लोग रखे जाते थे जिनको ये काम बहुत अच्छे से आता हो, बहुत स्किल्ड होते थे वो, तो इसीलिए सबसे ज़्यादा उन्होंने शिप बिल्डिंग पर ध्यान दिया अपनी। Chinese trade was very favorable to the countries engaged in, so much that in the 13th century the Chinese government tried to restrict the export of gold and silver from China. अब देखिए एक टाइम ऐसा भी आएगा जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है वो समझ जाती है ट्रेड तो बहुत ज़्यादा हम कर रहे हैं, ठीक है, ट्रेड तो हमारे लिए अच्छा है, लेकिन इस चक्कर पे हो क्या रहा है, बहुत सारा एक्सपोर्ट हो रहा है किसका, गोल्ड का और सिल्वर का। तो इसीलिए इन्होंने क्या करा, थर्टीन सेंचुरी में गोल्ड और सिल्वर के एक्सपोर्ट पे क्या कर दिया, बैन कर दिया, कि रेस्ट्रिक्ट कर दिया। Indian ships gradually give way to the Arabs and the Chinese ships which were bigger and faster. अब इंडियन शिप्स थे, ठीक है, वो कहाँ चलती है, अब वो अरब्स की तरफ चलती है। जो चाइनीज शिप्स थे वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते थे और बहुत फास्टर होते थे। We are told that Chinese ships were several storey high and carried 600 passenger apart from the 400 soldiers. तो चाइनीज़ की आदत है धीरे धीरे देख के, इधर उधर से देख के फिर कुछ ना कुछ तो ये बड़ा कर ही लेते हैं। तो जो चाइनीज़ लोग थे इनके जो शिप्स थे वो भी ऐसे होते थे कि काफ़ी ज़्यादा मतलब मतलब उनमें ना मंजिलें बनी होती थी, कम से कम 600 पैसेंजर उसमें जा सकते थे और 400 सोल्जर अलग से। Important factor in the growth of Chinese ships was the use of mariner compass and the invention which later traveled from China to the West. इनके जो चाइनीज शिप्स थे उसमें कंपास भी लगा होता था, यही एक सबसे बड़ी एडवांटेज थी, ठीक है, इनके शिप्स की, जिसका इन्वेंशन इन्होंने किया था। और फिर ये जो इनका इन्वेंशन था चाइना में जो हुआ था, धीरे धीरे बाद में फिर ये वेस्ट तक भी पहुंच जाता है। Already India science and technology were being left behind. और यहाँ पर अब गलत चीज़ क्या हो रही थी, हम ट्रेड में तो अच्छा मुकाबला कर रहे थे सब सबका, लेकिन जो साइंस थी वो हमारी काफ़ी पीछे छूट चुकी थी। यहाँ लोगों का साइंस पे ध्यान नहीं था बिल्कुल भी, तो वरना अगर होता तो यहाँ भी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज आती। India's trade with the western areas and with Southeast Asia and China grew steadily and the lead in this trade was taken by the South India, Bengal, Gujarat. इस टाइम पर ट्रेड बहुत अच्छा चल रहा था वेस्टर्न एरियाज के साथ, साउथ ईस्ट एशिया के साथ, चाइना के साथ इंडिया का बहुत ही मस्त ट्रेड चल रहा था और ये सारा trade South India, Bengal, Gujarat इस वाले एरिया से चल रहा था। This was an important factor in the wealth and the prosperity of these area. तो इसीलिए इस टाइम पे अगर आप देखोगे तो नॉर्थ इंडिया से ज़्यादा साउथ इंडिया वाला पार्ट बहुत ज़्यादा रिच और प्रोस्पेरस था, क्योंकि आपने देखा होगा नॉर्थ इंडिया में आपको कोई गोल्ड वगैरह के टेम्पल से कुछ भी डेकोरेटिव नहीं मिलेगा, लेकिन साउथ इंडिया में बहुत सारे टेम्पल्स रहते थे जिनमें सोना भर भर के लगाया था उनको सजाने के लिए। तो वो इसलिए था क्योंकि यहाँ पर ट्रेड बहुत अच्छा हो रहा था, ठीक है। यहाँ हमारा सेकंड टॉपिक होगा condition of the people. Trade तो देख लिया, अब देखेंगे लोगों की क्या कंडीशन थी। अब इसको हम कवर करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, क्योंकि अपने आप ही लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, हो भी चुका है पूरा, अब थर्टी थ्री मिनट्स का हो चुका है ये, ठीक है। तो इससे ज़्यादा लंबा हम इसे नहीं बनाएंगे। अब हम कल जो लेक्चर अपलोड करेंगे उसमें हम पढ़ेंगे Condition Of The People, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे ज़्यादातर कास्टिज्म को, ओके। तो इस पार्ट के लिए इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कमेंट करके, लाइक करना, शेयर करना और टेलीग्राम ग्रुप को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू।